नमस्कार दोस्तों, डियर Mathematician आपका स्वागत है। आज का जो हमारा क्वेश्चन है वो क्लास टेंथ के मैथ के exercise 1.4 के क्वेश्चन नंबर तीन है और चैप्टर का नाम है वास्तविक संख्याएँ। तो देखिए इस क्वेश्चन में क्या दिया गया है। तो यहाँ देखिए क्वेश्चन में दिया गया है कि कुछ वास्तविक संख्याओं के दशमलव प्रसार नीचे दर्शाए गए हैं। तो यहाँ पर जो है ये तीन क्वेश्चन के रूप में जो है वास्तविक संख्याएँ हैं और ये संख्याएँ जो है किसमें है, तो दशमलव प्रसार में है। अब इसका देखिए, प्रत्येक स्थिति के लिए निर्धारित कीजिए कि यह संख्या परिमेय संख्या है या नहीं। मतलब ये जो भी स्थिति में है उसको जांच करना है कि ये जो है परिमेय संख्या है या नहीं। अब इसे देखिए, यदि यह परिमेय संख्या है और पी बट्टा क्यू के रूप की है तो क्यू के अभाज्य गुणनखंड के बारे में आप क्या कर सकते हैं। मान लीजिए कि अगर ये जो है परिमेय संख्या है, ये संख्याएं जो है अगर परिमेय संख्या है तब जो है इसको लिख सकते हैं हम लोग किसमें, तो पी बट्टा क्यू में। परिमेय संख्या होगा कोई संख्या तो इसको हम पी बट्टा क्यू के रूप में लिख सकते हैं और जब इसको पी बट्टा क्यू के रूप में लिख सकते हैं तब जो है इस क्यू के अभाज्य गुणनखंड के बारे में जो है हम लोग को कहना है। तो चलिए इसको जो है सोल्व करते हैं। ये देखिए हल, क्वेश्चन नंबर एक में जो दिया गया इसको मान लेते हैं। ये देखिए, माना कि माना कि ए बराबर क्या होगा, तो तैतालीस दशमलव one two three four five six seven eight nine. अब यहाँ देखिए ये संख्या जो है परिमेय संख्या है, क्यों? क्योंकि इसका दशमलव प्रसार जो है शांत है। तो यहाँ पर जो इसको लिख सकते हैं, यह देखिए यह संख्या ए परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या है क्योंकि क्योंकि इसका दशमलव प्रसार दशमलव प्रसार शांत है। अब देखिए ये हम जान चुके हैं कि ये ए जो है क्या है, तो परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या है तो इसको जो है हम पी बट्टा क्यू के रूप में जो है लिख सकते हैं। तो देखिए चूंकि ए परिमेय संख्या है, ए परिमेय संख्या है, इसीलिए इसीलिए ए को पी बट्टा क्यू के रूप में, ए को पी बट्टा क्यू के रूप लिखा जा सकता जा सकता है।
और q बराबर क्या होगा, तो q बराबर होगा, यहाँ देखिए, और q बराबर होगा टू के पावर m गुने पाँच के पावर n। Q बराबर क्या होगा, तो टू के पावर m गुने पाँच के पावर n होगा। अब देखिए इस q को जो है हम इस रूप में इसीलिए लिख सकते हैं क्योंकि ये दशमलव प्रसार क्या है, शांत है, मतलब इस दशमलव को हटा के जो है नीचे में हम क्या कर सकते हैं, तो टू के पावर m गुने पाँच के पावर n के रूप में जो है लिख सकते हैं। अब ये देखिए q बराबर टू के पावर m गुने पाँच के पावर n होगा, जहाँ जहाँ m और n, m और n अऋणात्मक पूर्णांक है, अऋणात्मक पूर्णांक संख्या है। अब देखिए ये a जो है परिमेय संख्या है, इसीलिए जो है a को जो है p बटा q के रूप में लिखा जा सकता है, और a को जब p बटा q के रूप में लिखा जा सकता है तो इसके q के बारे में ये कहा जा सकता है कि ये जो है टू के पावर n गुने पाँच के पावर n के रूप में होगा, जहाँ ये m और n जो है क्या है, तो अऋणात्मक पूर्णांक है, मतलब नॉन नेगेटिव नंबर है। अब चलिए इसके बाद जो है क्वेश्चन नंबर टू को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर टू में जो दिया गया इसको मान लेते हैं। देखिए माना कि माना कि b बराबर, इसको b मान लेते हैं, तो b बराबर क्या होगा, zero point one two zero, फिर वन टू डबल जीरो, फिर वन टू ट्रिपल जीरो, फिर वन टू ट्रिपल जीरो और डॉट डॉट। अब ये देखिए ये संख्या जो है परिमेय संख्या नहीं है, क्यों? क्योंकि इसका दशमलव प्रसार ना ही शांत है और ना ही जो है आवर्ती है, मतलब वो जो है ना ही रिपीट कर रहा है और ना ही जो है वो कहीं पर रुका हुआ है। जैसे इसमें रुका हुआ था, इसका दशमलव प्रसार जो है नौ पे आके जो है रुक चुका था, लेकिन इसमें जो है डॉट डॉट लगा हुआ है, तो इसका मतलब ये हुआ कि ये जो है रुका नहीं है, मतलब उसका दशमलव प्रसार जो है रुका नहीं है और ना ही जो है ये रिपीट कर रहा है, मतलब ये जो है एक ही संख्या बार बार, जैसे कि यहाँ पर दो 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 बराबर बार बार आता तो ये जो है परिमेय संख्या हो जाता। तो ये ना ही रिपीटिंग है और ना ही जो है ये शांत है, इसीलिए जो ये क्या होगा तो परिमेय संख्या नहीं होगा, मतलब इसको जो है पी बट्टा क्यू के रूप में हम नहीं लिख सकते हैं। तो ये देखिए इसको लिख लेते हैं कि यह संख्या बी ना ही ना ही शांत है और ना ही आवर्ती आवर्ती, इसीलिए इसीलिए यह संख्या इसीलिए यह संख्या परिमेय संख्या नहीं है। जब ये परिमेय संख्या नहीं है तो इसको जो है हम पी बट्टा क्यू के रूप में नहीं ले सकते हैं। तो देखिए अतः अतः बी को पी बट्टा क्यू के रूप में में हम नहीं ले सकते हैं, नहीं लिख सकते हैं। अब यहाँ पर क्वेश्चन नंबर तीन में देखिए, क्वेश्चन नंबर तीन में जो संख्या दिया गया है वो संख्या जो है परिमेय संख्या है। क्यों? क्योंकि ये संख्या जो है आवृत्ति है, मतलब दशमलव के बाद जो है ये जो है रिपीट कर रहा है, मतलब one two three four five six seven eight nine है। इसके बाद फिर से जो है वही संख्या one two three four five six seven eight nine आएगा। तो मतलब ये जो है आवृत्ति में है, मतलब ये रिपीट कर रहा है। तो जब ये रिपीट कर रहा है तो इसका मतलब ये हुआ कि ये जो है क्या है, तो परिमेय संख्या है। और जब ये परिमेय संख्या है तो इसको जो है पी बट्टा क्यू के रूप में लिख सकते हैं, लेकिन क्यू को जो है हम इस रूप में नहीं लिख सकते हैं, मतलब टू के पावर एम इंटू फाइव के पावर एन के रूप में जो है नहीं लिख सकते हैं। तो इसको जो है हम लिख लेते हैं। तो यहाँ पर जो है क्वेश्चन नंबर तीन को जो है मान लेते हैं। देखिए माना कि सी बराबर तैंतालीस दशमलव one two three four five six seven eight nine के ऊपर रेकरिंग। अब यहाँ देखिए इस संख्या का जो दशमलव प्रसार है वो किसमें है, तो आवृत्ति में है। और आवृत्ति में क्यों है, क्योंकि यहाँ से लेकर यहाँ तक जो है रेकरिंग लगा हुआ है, रेकरिंग लगा हुआ है तो इसका मतलब ये हुआ कि नाइन के बाद जो है फिर से one two three four five six seven eight nine आएगा, फिर उसके बाद जो नाइन आएगा उसके बाद फिर से क्या शुरू होगा, तो one two three four five six seven eight nine. मतलब इस संख्या का जो दशमलव प्रसार है वो किसमें है, तो आवृत्ति में है। और जब किसी संख्या का दशमलव प्रसार जो है आवृत्ति में होता है तो वो संख्या क्या होता है, तो परिमेय संख्या होता है। तो इसको जो है यहाँ पर लिख लेते हैं। देखिए यह संख्या सी का दशमलव प्रसार का दशमलव प्रसार आवृत्ति है, इसीलिए इसीलिए यह संख्या यह संख्या सी परिमेय संख्या है।
परिमेय संख्या है। यहाँ देखिए, चूँकि चूँकि यह संख्या, चूँकि यह संख्या सी परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या है, इसीलिए इसीलिए इस संख्या को, इस संख्या को हम p बट्टा q के रूप में लिख सकते हैं। और q बराबर टू के पावर m गुने पाँच के पावर n के रूप में नहीं लिख सकते हैं, के रूप में नहीं लिख सकते हैं। क्यों नहीं लिख सकते हैं? नहीं लिख सकते हैं। यहाँ यहाँ m कॉमा एन अऋणात्मक पूर्णांक है, अऋणात्मक पूर्णांक है है। यहाँ देखिए, यहाँ पर हम क्या बोले थे कि इस संख्या को जो है, इस सी को जो है पी बट्टा क्यू के रूप में तो लिख सकते हैं, लेकिन इस क्यू को जो है टू के पावर एन गुने पाँच के पावर एन के रूप में जो है नहीं लिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि इसका जो दशमलव प्रसार है वो क्या है, तो आवृत्ति है। ये दशमलव प्रसार जो है शांत नहीं है, इसीलिए जो है इस सी को जो है हम पी बट्टा क्यू के रूप में तो लिख सकते हैं, लेकिन इस क्यू बराबर जो है टू के पावर एम गुने पाँच के पावर एन के रूप में जो है नहीं लिख सकते हैं। तो ये जो है अपना आंसर आ गया। तो हम उम्मीद करते हैं कि आपको जो है इस क्वेश्चन सॉल्यूशन बहुत ही अच्छा समझ आया होगा। तो अभी के लिए इतना ही। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।